आजकल बच्चे सारी सब्जियाँ खाने में नखरे करते हैं, लेकिन आलू की सब्ज़ी बड़े शौक से ही खाते हैं, तो इसलिए मैं एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। तो राधे राधे फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरी रसोई में। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। तो मैंने यहाँ पटैटो ले लिया है, इनको अच्छे से छील लिया है और इनको अच्छे से हम वॉश कर लेंगे। टेस्टी और बहुत ही मज़ेदार बनेगी। तो इसको आलू को हम बीच से कट कर लेते हैं और इनको लंबा लंबा फ्रेंच फ्राइज़ की तरह हम इसको कट कर लेंगे। तो हम इसको ऐसे ही बनाएंगे, इसको ना तो ज़्यादा बड़े टुकड़े करने हैं ना चौड़े। तो इस तरीके से आप लंबा लंबा आलू को काट लेंगे। इस तरीके से ही हम सारे आलूओं को कट कर लेंगे। तो सारे आलू कट हो गए हैं, इनको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अभी चढ़ा देते हैं कढ़ाई। कढ़ाई में डाला है मैंने सरसों का तेल। तेल गर्म हो गया है, अभी डाल दिया है मैंने ज़ीरा और जीरा तड़कते ही डाल दिया है इसमें लहसुन यानी कि गार्लिक। तो गाइस हमारा गार्लिक भी भुन गया, अभी डाल देंगे इसमें अनियन। मैंने प्याज को भी यहाँ लंबा ही कट किया है, तो प्याज भी हमारी भुन गई है। तो अभी इसमें ऐड कर देंगे हम पटैटो। तो सारे पटैटो हम अभी ऐड कर देंगे इसमें और पटैटो को हम थोड़ी देर इसको फ्राई करेंगे। तो मैंने ज़्यादा चौड़े नहीं काटे हैं, लंबे लंबे जैसे फ्रेंच फ्राइज़ काटते हैं ना, उसी टाइप से मैंने यहाँ पटैटो को कट किया है। तो अभी ऑयल के साथ इसको मिक्स कर देंगे। फिर इसमें हम डालेंगे सारे मसाले। तो अभी मैंने लिया है एक चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच सब्जी मसाला और आधा चम्मच मैंने यहाँ लिया है गरम मसाला। आप गरम मसाला स्किप कर सकते हो अगर आपको नहीं है पसंद। और अभी डाल दिया है मैंने यहाँ पे स्वाद अनुसार नमक। तो सारे मसालों को हम मिक्स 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 कर देंगे इस तरीके से। और अभी इसमें ऐड कर देंगे हम कटा हुआ टमाटर। तो इस तरीके से हम इसको बंद कर देंगे। इस सब्ज़ी में थोड़ा टाइम लगता है लेकिन बहुत ही मज़ेदार लगती है। अभी इसको हम ढककर पाँच से दस मिनट के लिए पकाएंगे। तो इसको पाँच मिनट हो गए हैं। अभी इसमें मैं डाल दूँगी कस्तूरी मेथी, इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है सब्ज़ी में। तो मैंने यहाँ पे कस्तूरी मेथी भी ऐड कर दी है। इसको भी मिक्स मिक्स करके अभी हम इसको पाँच मिनट और पकाएंगे। सब्ज़ी हो गई है बनके रेडी। गैस कर देते हैं हम बंद और इसमें डालेंगे हम भर भर के हरा धनिया। मुझे गाइस हरा धनिया बहुत पसंद है, आप लोगों को नहीं है तो आप स्किप कर देना। तो इस तरीके से मैंने हरा धनिया गार्निश कर दिया है। उसके बाद हम इसको सर्व कर देंगे। तो हमारी टेस्टी और हेल्दी मज़ेदार सी रेसिपी हो गई है रेडी। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना गाइस। तो अब इसको हम देख रहे हो ना गाइस, कितनी एकदम खिले खिले हमारे आलू बने हैं। तो ये बहुत ही अच्छी लगती है और बच्चों को तो बहुत ही पसंद आती है। आप इसको लंच में बना सकते हैं, डिनर में बना सकते हैं और बच्चों के टिफ़िन बॉक्स में भी रख सकते हैं। Thank you for watching, bye bye, Radhe Radhe.